नेक्स पोश्चन है, प्लीज टेल बीए अडिशनल बीएड के साथ, सेम यूनिवर्स्टी हो, अगर फिर तो दे सकते हैं न, फिर भी आपको यह है प्रोविजन है, कि आपको उसी यूनिवर्स्टी में हो, तो आप बीए के अडिशनल दे सकते हो, एक ही प्रॉब्लम आती है कि BA के exam, कि BA के exam और B.Ed के exam clash ना कर जाएं, आपस में, अगर clash कर जाते हैं तो वो exam आप दे नहीं पाओ, आप डेट शीट देख सकते हों, जो कि हरी university का है, दूसरी बात यही है कि आप जब BA के additional देते हो, तो BA आपने semester से की हुई है, जान annual system से की हुई है, इसके हिसाब से फर् annual के हिसाब से होगे, अगर आप में semester से की हुई है, तो semester के हिसाब से होगे, इसका schedule जा time table भी different हो सकता है, that is why time table difference होने के कारण, और university different होने के कारण, आपका clash कहीं ना हो रहा हो, अगर नहीं हो रहा तो आप दे सकते हो, दूसरा अलग से वीडियो इस पर बना दूंगा, और inquiry से तीनों युनिवस्टियों के पता करके फिर आपको पूरी clarity different video में मैं दे दूंगा, sir please tell, okay हो गया, sir graduation चे मेरा call, elected English, history, sociology, journal English, पंजाबी सी, post graduation चे English literature, ठीक है, sir which is the best, आपके लिए history और sociology को आप कठा कर दीजिए, so sst बन गया आपका, sst के साथ, क्योंकि आपने MA English किये हुई है, इसको English को ही लीजिए, best combination आपका sst English है, दूसरे rank पर आपको English के साथ ये है, best ये ही है, क्योंकि ये हर college में available है, that is why मुझे second पताने की जरूरत नहीं है, आप किसी भी हादत में इसको मत चोड़ी, अगर आपको shift नहीं job के लिए, government job के लिए eligible हो, provided आप pre-tax seated, वो clear कर लगते हो, sir, BA ने general English, general Punjabi, history, political science and electric Punjabi, तो आपका बहुत अच्छा combination एकी बन रहा है, उसको सोड़ी हो क्या है, history और political science को जोड़ देंगे, जब ये जोड़ दिया इनको, तो SST बन गया, SST के साथ, क्योंकि आपने electric Punjabi पढ़ी है, job के लिए आप eligible हो गए, तो SST and Punjabi ये आपका best combination है, क्योंकि भीएट करने के बाद आप दोनों के लिए, TGT के लिए, train graduate teacher के लिए, जिसने 6th से 10th तक पढ़ाना है, और जिसकी सबसे ज्यादा job निकलती है, उनके एलिजी गुल, that is why best combination is this, next है, Sir, I have done graduation in social sciences and master in economics, then what should be the best combination for me, Sir, I appear for elective English exam, then, देखिए, एक बात है, आपने वो नहीं बताया, के आपने कौन-कौन से subject पढ़े है, social sciences आपने कहा है, तो मैं मान के चलता हूँ, आपने 13 में से 2 social sciences पढ़ी होगी, अगर पढ़ी है, तो आप SST लोगे, आपका SST बन गया, यह पूछा क्या है आपने, के exam, then English and social sciences would be the, English and social sciences would be the, elective English, हाँ, बिल्कुल बेस्ट, ठीक है, आपने elective English पढ़ी है, social science होगी, बिल्कुल ठीक है, Master of Winner, economics का आपको फार्दा हो सकता है, क्योंकि social science में ही यही आती है, दूसरा, आप V.Ed करने के बाद ही काम कीजिए, V.Ed करने के बाद, अगर all is eligible होना चाहते हो, आप Pedagogy of economics का, exam V.Ed में दे दीजिए, additional, तो आप economics के लिए भी eligible हो जा हुए, इस EA करने से क्या हुआ, आपको PGT के government job के लिए आपने जीए, Sir graduation चे मेरे को, elective English, history, sociology, general Punjabi Punjab, history and sociology आपका बन गया, SST, और elective English, तो आप इसको मत छोड़िये, यहां रखिये, यहां English, this is your best combination, B.Ed के बाद आप eligible zone post के लिए के लिए, वे elective पड़े होए है, आपने TGT, Peter Seated की त्यारी कीजिए साथ साथ में, Sir B.Com के लिए best combination, does the please, इस पर अलग से video पूरी बनाई हुई है, वो भी देखिजी उसमें ज्यादा detail में दपाया गया है, नीचे link भी दिया गया होगा, तो आपको के लिए, आपका commerce number one है, कि commerce आपका बनेगा ही बनेगा, Commerce आपका बनेगा, okay, commerce के साथ आपके दो option है, जान दो economics, यह देखना है, कि क्या आप, तो अगर M.com हो, तो क्या में economics करना चाहते हो, अगर B.com भी हो, तो इनमें से commerce की post graduation किसकी करना चाहते हो, यह अपने आपसे question पूछिए, यह रहा question mark मैंने डाल दिया, अगर answer आता है commerce, हाना, तो commerce को बनती ही है आपनी, अगर economics ज्यादा आ रहा है, तो commerce के साथ, आप economics ले लीजिए, पर, यह रखना, आपको फाइदा तभी है, यह अगर जिसकी PG करते हो, इसकी भी PG करनी पड़ेगी, तो आप commerce के लिए eligible हो, economics की PG करते हो post graduation, तो आप economics के लिए eligible हो, अगर आपको लगता है कि मैं TGT के लिए eligible बनना चाहती हूँ, तो आप commerce के साथ, language लोगे, for example, English, अगर आप पिंजाब से बढ़े होगे हो, तो आपकी पिंजाबी होगी साथ में, तो यह आपके तीन combination बने हैं, अगर आप TGT के लिए eligible होने चाहते हो, और फिर आपक आपकी को prefer करते हुए English, commerce English आपका दूसरे rank पर आगया, जब दूसरे rank पर ही हो सकता है पंजाबी, यह आपने choose करना है पंजाबी जब English, उसके बाद आपको एक काम B.A. करने के बाद, आपको एक काम करना पड़ेगा, B.A. का, अगर आपने English रखी है, तो English के तीन गुना आपको देने पड़ेंगे, एक मन्त में हो जाते हैं, अडिशनल B.A. का देना पड़ेगा, फिर आप T.G.T. के लिए भी अरिजिबल हो जाओगे, सर मेरे कोल B.A. विच हिस्ट्री जोग्राफी पिंजाबी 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 कंपलसरी ते हैं, बेस्ट क जो सब्जेक्ट आपके बहुत अच्छे हैं, सोशल साइसिज के ओमी, केंदरी विदाले सेंटर की कोस्ट में सीट एट क्लियर करने के बाद, अगर आप SST के टीचर बदना चाहते हो, तो आपको कहा जाता है, मिनिमम तेरा में से आपने हिस्ट्री ज़रूर पढ़ी हो, ज अगर एक्स्ट्रीम कोई सिट्वेशन है, तो आप फिर से कोशिन कर सकते हैं, सर्फ मैं BCA कीती हुई है, BCA का सेंटर आ गया, कम्प्यूटर, तो हर एक समिस्टर पर अलग-लग सब्जेक्ट हों देयां, ठीक है, जि त्री यर्ज कोई नहीं पढ़िया, बिच केड़े- पाउलस हैं, ज़्योटर के लिए लिए लेजीबर हो, आपका मेजर बनेगा कंप्यूटर, मेजर सब्जेक्ट आपने कंप्यूटर ही पढ़ना है, कंप्यूटर के साथ आपको, क्योंकि पंजाबी तो कमसे कम एक साल पड़ी हैं, याप पजाबी आप ले सकते हो, इंग् एक साल पढ़ा है उसके साथ आपका combination बनता है, computer first बनेगा, computer science Punjabi, computer science English, computer science Hindi, यह नहीं है कि मैंने रख one इसको कर दिया, second इसको third इसको, यह आपने देख रहा है कि मेंगा interest किस में है ज्यादा, किस को ज्यादा अच्छी तरह से मैं teach कर सकता हूँ, पंजाबी को तो computer Punjabi, अगर English है तो computer English, अगर आपका बनता है, Hindi में interest है जा और एक साल आपने पढ़ा है, वो आप तीसरा रख सकते हो, B.Sc, computer science या B.Sc non medical का video होगा, वो देख ली जी आपके computer के सारे combination उसमें पाएगा, यह रहा आपके BCA, B.Sc, IT graduate, computer science and computer language, allowing, आप language के सारे quedar निया है, computer के सारे मत्स को अगर एक साल आपने पढ़ा है, यहां पर एक और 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 कर सकते हैं, computer and maths आपका एक और यह रहा computer, और language, कंप्यूटर और लेंग्वेज तीन होगी एक दो तीन जो बात बता के हों दूसर कंप्यूटर और मैट अगर मैट में ज्यादा इंटरस्ट आ है तो आप मैट को पहला राइंग दे सकते हो तो इस अपन यू देटर किसका आप प्रेफरेंस बनाते हो अपने टीच जिसको अच्छी तरह से कर सकते हो इंटरस्ट इसमें ज्यादा है मार्च इसमें ज्यादा आते हैं वो अलग से वीडियो बदाएंगे हैं उनको आप नीचे लेख सकते हो डिस्क्रिप्शिन बॉक्स म को क्योंकि आपने इलेक्टिव कॉल से पढ़ लिए है इलेक्टिव इंग्लीश है वैरी रुट मेर्यूद सायंस किया है मेरे बियेड में बेस्ट कॉंबिनेशन क्या होगा गुवर्मेंट जोब के लिए येस आपको बताता हूं government job के लिए, आपके काफी combination बनते हैं लेकिन suggestion आपको ये है क्योंकि आपने political science की हुई है, और MA English की हुई है, that is why first आप opt कीजिए, यहां पर आगे political science and history, और लिखा है आपने ये क्यों मुझे नहीं पता, और history पड़ी है, अगर दोनों पड़े, and है यह ये first, क्योंकि आप जाते ही TGT के लिए eligible हो जाओगे, पीटर सीटर देना पड़ेगा, और SST के साथ आप English ही लीजिए, क्योंकि आप MA English हो, दूसरी preference आपकी बन रही है, Paul science and English, लेकिन ये इसको दूसरी क्या रख रहा हूँ, क्योंकि ये जो Paul science है, आपको PGT के लिए eligible तही क्योंकि आपके साथ already post graduation PGT है, तो first है SST English, second है political science English, आपे बने किस के लिए job के लिए eligible हो, SST करने के बाद आप PGT के लिए eligible हो, English करने के बाद भी आप PGT के लिए eligible हो, और political science करने के बाद भी आप PGT के लिए eligible हो, that is why this is your best combination, SST English and political science Ste puisque. आपने आप कहे रहे हो कि Economics आपने पड़ी हुई है, Number 1, Economics है, Computer Science है, और Elective Punjabi है, तो अब आपको अगर TGT के लिए जाना चाहते हो, आप में इसको पंजाबी को मत छोड़िये हर हालत में, क्योंकि TGT जाते ही आप eligible हो, Elective Punjabi पड़ी हुई है, इसको साथ में रखिये, अब किस आप TGT के लिए eligible होई है, यह भी TGT के लिए, और दोनों के लिए आपको BID के बाद कोई भी extra paper नहीं देना पड़ रहा, तो अगर Economics Computer, Economics के साथ आप जा रहे हो, आपने यह पूछा है ना, Economics and Computer का, यह second rank बन रहा है, आपको first rank यह ही बन रहा है, second rank क्यों है, क्योंकि Economics का आप Pedagogy of Economics के लिए, PGT के लिए, post graduation teacher के लिए, ग्यार्मी बार्मी क्लास को पढ़ाने के लिए यह teacher होते है, PGT teacher, वो दो साल बाद eligible होगे, that is why Economics को आप पीछे रखिए, Computer Science और पंजाबी करोगी है, हाँ, अगर आपका interest ज्यादा Economics में है, पंजाबी से ज्यादा जादा पंजाबी में कम है, हाँ, तो फिर आप हर हालत में यही लेंगे, मान लिजाए, आपका Computer Science में नहीं है, interest कम है, इन तीरों में से, तो आप Economics के साथ पंजाबी लोगे, यह आपका तीसरी बनेगी, तीसरी नहीं इसको कह सकते, यह depend करता है, आपका interest किसमें है, that is why यह पहली भी आपकी हो सकती है, मेरे हिसाब से, logic point of view आपके हिसाब से, job के हिसाब से, interest emotion होते है, लेकिन यह job के logic के हिसाब से, आपका first यह बन रहा है, second यह बन रहा है, third यह बन रहा है,